hello friends, R.S_TECH में आपका स्वागत है। और आज हम repair krenge हमारे एक emergency light bulb को और इससे हम कुछ नया बनाएंगे। तो ये जो पुराना सर्किट है ये ख़राब हो चुका है हाई वोल्टेज की वजह से, और इसका बैटरी भी ख़राब हो चुका था। तो ये इसका स्विच है और ये पूरी प्लेट ख़राब हो चुकी है। तो हम इन सबको निकाल करके और यहाँ पे सारा सर्किट नया लगाएंगे। तो हम इन सारी चीज़ों को यहाँ पे निकाल लेते हैं। तो हम इसको डिसोल्ड कर देते हैं, बैटरी को और पूरे सर्किट को। तो इस सर्किट का हम यहाँ पे कहीं और भी यूज़ कर सकते हैं जो इसमें काम के कंपोनेंट होंगे। तो हम अब इसको फ्री करके और बनाएंगे। तो इसके लिए मैं यहाँ पे लूँगा एक D O B L E D जो कि चार वोल्ट पे ये वर्क करती है, और इसी का हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो इसको हम यहाँ पे स्क्रू से टाइट कर देंगे और टाइट करने के बाद हम यहाँ पे हमारा बैटरी पैक लेंगे। तो ये तो बारह वोल्ट का पैक था, हम यहाँ पे चार वोल्ट का एक बैटरी पैक बनाएंगे जो हम तीन बैटरी से मिला करके बनाएंगे, और तीनों बैटरी को हम यहाँ पे यूज़ करेंगे पैरेलल में, ताकि इनका जो एम एच है वो बढ़ जाए और वोल्टेज वही रहे। तो हमने यहाँ पे तीनों बैटरीज को पैरेलल में कनेक्ट कर लिया है और इसके टर्मिनल्स को हम बहुत अच्छे से सोल्ड कर देंगे, तीनों के नेगेटिव को एक साथ और तीनों के पॉजिटिव को एक साथ। तो ये जो बैटरीज है ये ढाई हज़ार एम एच की बैटरी है, पच्चीस सौ एम एच की बैटरी है, और इसी का हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। तो तीनों को अगर हम मिलाते हैं तो ये सात हज़ार पाँच सौ एम एच की बैटरी बन जाती है। तो हम यहाँ पे बैटरी पैक को बना करके और इसका यूज़ करेंगे। तो हमने इसको पेपर टेप से अच्छे से कवर कर लिया है ताकि शॉर्ट ना हो। अब हम हमारे सर्किट को कनेक्शन देंगे। तो हमारी एलईडी में पॉजिटिव और नेगेटिव वायर्स हम यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं। और दोनों वायर लगाने के बाद हम यहाँ पे हमारी बैटरी से पावर देंगे। तो पावर देने के लिए और चार्ज करने के लिए हम यहाँ पे power bank मॉड्यूल का यूज़ कर रहे हैं ताकि हम इससे आउटपुट भी ले सकें, मतलब हम इसे मोबाइल चार्जर की तरह भी यूज़ कर सकें। तो देखिए जहाँ हमारा स्विच लगा हुआ था वहाँ पे हम मार्क करके और इस पोर्शन को कट करेंगे power bank मॉड्यूल लगाने के लिए।
तो देखिए मार्किंग होने के बाद हम इसको कट करके और power bank मॉड्यूल को यहाँ पे लगाएंगे। तो ये अच्छे से यहाँ पे फिट हो जाएगा। तो इसको हम यहाँ पे सुपर ग्लू की हेल्प से चिपका देंगे और एलईडी को ऑन ऑफ करने के लिए हम यहाँ पे एक स्विच का यूज़ करेंगे। तो हम power bank मॉड्यूल को सुपर ग्लू की हेल्प से या हॉट ग्लू की हेल्प से, हॉट गन से चिपका देंगे। आपके पास जो भी चीज़ अवेलेबल है आप उसे इसे फिक्स कर दें ताकि ये हिले नहीं। तो ये यहाँ पे चिपक चुका है और अब हमें हमारे स्विच के कनेक्शन देने हैं। तो एलईडी का एक वायर हम यहाँ पे कनेक्ट करेंगे स्विच के एक पॉइंट से। और एक एडिशनल वायर को स्विच के बीच वाले पॉइंट से लगाएंगे। तो यहाँ पे स्विच पे दोनों वायर्स लग चुके हैं। अब हम बैटरी पैक को लगाएंगे। तो हम यहाँ पे हॉट गन से ग्लू लगा करके और हमारे बैटरी पैक को अंदर चिपका देंगे ताकि ये हिले नहीं। और इसके दोनों वायर्स पॉजिटिव और नेगेटिव को हम power bank मॉड्यूल और एलईडी के प्लस माइनस से हम सेट करेंगे, कनेक्ट करेंगे। तो उसके पहले हम यहाँ पे स्विच को फिक्स कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे हॉट ग्लू गन से ही हमारे स्विच को फिक्स किया है। अब बारी आती है कनेक्शन की। तो कनेक्शन करने के लिए हम यहाँ पे बैटरी पॉजिटिव को हमारे एलईडी के पॉजिटिव जो कि हमने स्विच से दिया है और नेगेटिव को हम डायरेक्ट नेगेटिव से मिला करके और power bank के नेगेटिव पार्ट पे सोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे आपको अच्छे से सोल्डरिंग करनी है ताकि ये छूटे नहीं। तो नेगेटिव की सोल्डरिंग हमारी यहाँ पे हो चुकी है। अब हम पॉजिटिव वायर को सोल्ड करेंगे। तो पॉजिटिव वायर बैटरी वाले को और जो स्विच से पॉजिटिव वायर आ रहा है एलईडी का, उसको हम यहाँ पे जोड़ेंगे। कहाँ पे? power bank के पॉजिटिव वाले पे। मैंने power bank मॉड्यूल इसलिए लिया है क्योंकि हमारा बैटरी चार्जिंग मॉड्यूल भी हमारा लगभग फोर्टी रुपीज़ की रेंज में हमें मिलता है और ये वाला power bank मॉड्यूल जो कि वन एम्पियर का होता है, ये भी हमें फोर्टी रुपये की रेंज में मिल जाता है।
तो हमारे यहाँ पे देखिए सारे कनेक्शन कंप्लीट हो चुके हैं और एलईडी काफ़ी अच्छे से ग्लो हो रही है। और अब हम इसको चार्ज करके दिखाते हैं। तो आपके मोबाइल चार्जर से आप इसे लगाएंगे तो आपको रेड कलर की एलईडी ब्लिंक होती हुई दिखाई देगी, जो इंडिकेट करेगी कि ये चार्ज हो रहा है। अब हमारी एलईडी को इसे कवर करते हैं, लगाते हैं और इसके डिफ्यूज़र को हम यहाँ पे फिट करेंगे। तो अब हम यहाँ पे हमारे डिफ्यूज़र को लगाएंगे और डिफ्यूज़र को लगा करके हम इसको अच्छे से सेट कर देंगे। अब हम इसको ऑन करके देखेंगे तो देखिए इसकी काफ़ी अच्छी ब्राइटनेस है और ये काफ़ी अच्छे से ग्लो हो रहा है। तो इसका ऑन ऑफ स्विच है और ये इसका चार्जिंग फंक्शन, जहाँ से हम हमारे मोबाइल चार्जर से इसको चार्ज करेंगे तो ये ब्लिंक करते हुए चार्ज होता रहेगा। और हम आपको दिखाते हैं इसका आउटपुट। तो ये हमारे पास एक यूएसबी टेस्टर है जिसकी हेल्प से हम टेस्ट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 5.06 वोल्ट आउटपुट दिखा रहा है। और जब आप अपने मोबाइल को चार्ज करेंगे तो ये एम्पियर रीडिंग भी आपको दिखाएगा। तो देखिए मैंने अपने मोबाइल को लगा दिया चार्जिंग पे, तो ये यहाँ पे 1.01 एम्पियर की रीडिंग दिखा रहा है। तो जैसा कि आपको पता है कि ये जो power bank मॉड्यूल है ये 1 एम्पियर के आते हैं, तो ये 1 एम्पियर आपको पूरा आउटपुट दे रहा है। तो इससे आप अपना मोबाइल भी इजीली चार्ज कर सकते हो और हमारी emergency light को भी आप चला सकते हो। और मैंने इसे टेस्ट किया है तो ये लगभग हमें 3 घंटे का backup दे देता है कंटिन्यू, जब आप इसको यूज़ करते हो, जलाते हो। तो अगर आपको वीडियो हमारा अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।